सो डियर स्टूडेंट्स, करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है particle of specific charge S। तो एक चार्ज पार्टिकल है जिसपे स्पेसिफिक चार्ज है एस। स्पेसिफिक चार्ज का मतलब चार्ज बाय मास का रेशियो। उसको एक वी वेलोसिटी से मैग्नेटिक फील्ड में प्रोजेक्ट किया जाता है। तो ये रीजन है, इस रीजन के अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइन स्क्रीन के अंदर है। चार्ज पार्टिकल को इस रीजन में प्रोजेक्ट किया जाता है, जिस यहाँ से प्रोजेक्ट किया जाता है, पीछे एक वॉल लगी है। तो क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड की कितनी मिनिमम वैल्यू हो कि ये चार्ज पार्टिकल इस वॉल से बिना टक्कर खाए जस्ट टर्न करते हुए बाहर निकल जाता है, ठीक है ना, और वॉल को हिट नहीं करता। तो उस कंडीशन में मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू कितनी होनी चाहिए। तो जो हमको मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू निकालनी है वो निकालनी है, उसके लिए हमको कंसेप्ट यूज़ करना पड़ेगा रेडियस वाला, क्योंकि हमको पता है कि चार्ज पार्टिकल जो है अगर मैग्नेटिक फील्ड में प्रेजेंट होता है तो वो सर्कुलर पाथ ट्रेवल करता है। अब क्योंकि सिर्फ इतने रीजन में ही मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है, तो जब चार्ज पार्टिकल एंटर करेगा तो अपन को मिनिमम वैल्यू निकालनी है कि कम से कम इतनी वैल्यू तो मैग्नेटिक फील्ड की हो कि ये पूरा सर्कुलर पाथ कर पाए, ठीक है ना। एक पर्टिकुलर वैल्यू से अगर ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू होगी तो ये इस वॉल से स्ट्राइक कर जाएगा, राइट। तो the trajectory should look like this. अब इसमें ये ये वाला जो पोर्शन है ये इसकी रेडियस के बराबर होगा, ये भी रेडियस होगी, ये भी रेडियस होगी और ये भी रेडियस होगी, ठीक है। तो रेडियस किसके बराबर होगी, डी के बराबर, और ये डी हमको गिवन है क्योंकि क्वेश्चन बोल रहा है कि जो वॉल है वो डी डिस्टेंस दूर है जहाँ से उसको प्रोजेक्ट किया गया है। तो डी रेडियस के बराबर होना चाहिए और रेडियस होती है M V by Q B. अब हमको पता है कि क्यू बाय एम जो होता है, क्यू बाय एम की वैल्यू होती है एस, तो एम बाई क्यू की वैल्यू हो जाएगी one by S. V by B as it is आ जाएगा, ठीक है। मुझे चाहिए बी की वैल्यू, तो एस को डी से मल्टीप्लाई करेंगे और वेलोसिटी डिनोमिनेटर में आ जाएगा, तो v upon S D B की वैल्यू होगी।